हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं gk के टॉप 30 क्वेश्चन आंसर, जो कि आपके आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अति महत्वपूर्ण है। तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा और इन्हें याद कर लीजिएगा, ठीक है। अगर आप इस वीडियो का फ्री पीडीएफ फाइल डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप 4apki Success ज्वाइन कर इसे डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। ओके, तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न है, बोलोमीटर मापन की एक युक्ति है। देखिए, बोलोमीटर जो है एक वैज्ञानिक उपकरण है, इसका प्रयोग ऊष्मीय विकिरण को मापने के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 2, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति किस वर्ष लागू की गई? तो मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति वर्ष 1971 ईस्वी में लागू की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 3, servants of India society की स्थापना किसने की? आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले ने। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना 1905 ईस्वी में, 1905 ईस्वी में सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना वर्ष 1905 ईस्वी में गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 4, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किसका अयस्क है? तो हेमेटाइट और मैग्नेटाइट जो है ये दोनों ही लोहा के अयस्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 5, सेलिबीज सागर कहाँ स्थित है? आंसर है आर्कटिक महासागर में। सेलिबीज सागर कहाँ स्थित है? तो यह आर्कटिक महासागर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 6, ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश था। तो ग्रामीण प्रशासन के लिए प्रसिद्ध राजवंश चोल था। चोल राजवंश की स्थापना किसने की थी? तो चोल राजवंश की स्थापना विजयालय ने की थी, विजयालय ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number 7, a century is not enough किसकी आत्मकथा है? तो पुस्तक a century is not enough के लेखक हैं सौरव गांगुली, ठीक है, सौरव गांगुली हैं। A century is not enough Sourav Ganguly की आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, किस खनिज को मूर्खों का सोना भी कहा जाता है? तो मूर्खों का सोना, मूर्खों का सोना कहा जाता है पायराइट को, ठीक है, पायराइट को मूर्खों का सोना भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 9, एलिफेंटा दर्रा कहाँ स्थित है? तो एलिफेंटा दर्रा जो है, एलिफेंटा दर्रा यह स्थित है श्रीलंका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित मुद्दों की जांच के लिए केंद्र सरकार ने किस आयोग की नियुक्ति की थी? तो देखिए, केंद्र राज्य संबंधों से संबंधित मुद्दों की जांच के लिए केंद्र सरकार ने सरकारिया आयोग की नियुक्ति की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 11, लेसल पत्तू किस भारतीय राज्य का लोक नृत्य है? आंसर है नागालैंड का। लेसल पत्तू जो है नागालैंड का लोक नृत्य है। नागालैंड का आधिकारिक भाषा क्या है? तो यहाँ की आधिकारिक भाषा अंग्रेजी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 12, भारत का पहला परमाणु अनुसंधान रिएक्टर कौन सा है?
तो देखिए भारत का भारत का पहला परमाणु अनुसंधान रिएक्टर जो है वह है अप्सरा, ठीक है। भारत का पहला परमाणु अनुसंधान रिएक्टर अप्सरा है। इसका निर्माण कब किया गया था? तो इसका निर्माण, अप्सरा का निर्माण 1956 ईस्वी में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, सन 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा का गठन किसने किया था? तो सन 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा का गठन राजा राम मोहन राय ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? तो भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन पिंगली वेंकैया ने तैयार किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, राष्ट्रपति द्वारा जारी अध्यादेश संसद के सत्र शुरू होने के बाद कितने समय तक लागू रहता है? तो यह लागू रहता है छह सप्ताह तक। देखिए संसद के स्थगन के समय यानी जब संसद सत्र नहीं चलने की स्थिति होती है तब राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद 123 के तहत, अनुच्छेद 123 के तहत जो है अध्यादेश जारी करते हैं, जिसका अध्यादेश जारी कर सकते हैं, ठीक है, जिसका प्रभाव संसद के अधिनियम के समान होता है। इसका प्रभाव संसद के सत्र शुरू होने के बाद छह सप्ताह तक लागू रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीपीय कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप जो है वह है प्रायद्वीप जो है सबसे बड़ा प्रायद्वीप अरब प्रायद्वीप है, ठीक है। प्रायद्वीप क्या है? तो प्रायद्वीप क्या होते हैं? तो देखिए प्रायद्वीप भूमि के वो भाग होते हैं जिनके तीन तरफ जल और एक तरफ स्थल होती है, ठीक है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो वह अरब प्रायद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ कौन सा होता है? तो मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ दंतवल्क होता है, एनेमल, ठीक है। इंग्लिश में इसे दंतवल्क को इंग्लिश में एनेमल कहते हैं। तो एनेमल जो है मानव शरीर का सबसे कठोर पदार्थ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, इक्राइन ग्रंथि का प्रमुख कार्य क्या है? तो देखिए इक्राइन ग्रंथि, इक्राइन ग्रंथि का प्रमुख कार्य पसीना उत्पन्न करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, गन्ने की लाल सड़न के लिए जिम्मे कौन जिम्मेदार है? तो इसका आंसर है कोलेटोट्राइकम फैल्केटम। गन्ने की लाल सड़न रोग के लिए जो है कोलेटोट्राइकम फैल्केटम जिम्मेदार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष हुई? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना वर्ष अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक ए वो ह्यूम थे। कौन? ए वो ह्यूम थे। कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? तो देखिए कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय लॉर्ड डफरिन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? बीबी का मकबरा, बीबी का मकबरा जो है यह औरंगजेब की पत्नी रबिया उद्दौरानी उर्फ दिलरास बानो बेगम का मकबरा है। इसका निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। बीबी का मकबरा कहाँ स्थित है? तो यह महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले में स्थित है, औरंगाबाद में, ठीक है। और देखिए बीबी का मकबरा को जो है इसे द्वितीय ताजमहल भी कहा जाता है, तो आप इसे भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की? तो लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना श्याम जी कृष्ण वर्मा ने की थी। कब? 1905 ईस्वी में की थी, 1905 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, जब हमें अत्यधिक ठंड लगती है या हम भयभीत होते हैं तो कौन सी मांसपेशियों के सिकुड़ जाने के कारण रोंगटे खड़े हो जाते हैं? आंसर है अरेक्टर पिली। देखिए, जब हमें अत्यधिक ठंड लगती है या हम भयभीत होते हैं तो अरेक्टर पीली मांसपेशियों के सिकुड़ जाने के कारण हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24, मोर को राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया? तो देखिए, मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है, तो मोर को राष्ट्रीय पक्षी कब घोषित किया गया था? तो इसे वर्ष उन्नीस ईस्वी में जो है मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कारों में से एक ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना किस वर्ष की गई? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है इसकी स्थापना जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना वर्ष 1961 ईस्वी में की गई थी। ठीक है, ज्ञानपीठ पुरस्कार की स्थापना वर्ष 1961 ईस्वी में की गई थी। इसकी स्थापना 1961 ईस्वी में की गई थी, लेकिन यह पुरस्कार जो है वर्ष 1965 ईस्वी से, वर्ष 1965 ईस्वी से दिया जा रहा है। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार वर्ष 1965 ईस्वी में जी शंकर कुरूप को दिया गया था। ज्ञानपीठ पुरस्कार के तहत विजेता को कितनी धनराशि दी जाती है? तो उन्हें विजेता को 11 लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, भारत में आयुर्वेद के कुल कितने भाग हैं? तो भारत में आयुर्वेद के कुल 8 भाग हैं। आयुर्वेद का जनक किसे कहा जाता है? तो आयुर्वेद का जनक चरक को कहा जाता है, चरक को। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27, जेट धाराएं प्रायः कहाँ पाई जाती हैं? तो जेट धाराएं, जेट धाराएं जो हैं ये प्रायः क्षोभ मंडल में पाई जाती हैं। क्वेश्चन नंबर 28 है, कौन सा एंजाइम दूध को पचाने में सहायक होता है? तो दूध को पचाने में सहायक होता है रेनिन। ठीक है, रेनिन एंजाइम जो है यह दूध को पचाने में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29, हिम तेंदुए का निवास स्थान हेमिस नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? हेमिस नेशनल पार्क, तो देखिए हेमिस नेशनल पार्क जो कि हिम तेंदुए के निवास स्थान के लिए प्रसिद्ध है, यह केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख में स्थित है। ठीक है, हेमिस नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो यह लद्दाख में स्थित है और यह हिम तेंदुए का निवास स्थान के लिए प्रसिद्ध है। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर किस माध्यम द्वारा पहुंचती है? तो सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर जो है पृथ्वी पर विकिरण माध्यम द्वारा पहुंचती है। तो फ्रेंड्स ये थे GK के टॉप 30 क्वेश्चन आंसर। अगर यह वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक तथा Share जरूर कर दीजिएगा। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks For watching.